तो कभी भी क्वेश्चन आता है Kruskal's Algorithm का तो आपको क्या ग्राफ दिया जाएगा और आपसे बोला जाएगा design a minimum spanning tree of the given graph. तो जब भी एक ग्राफ का मिनिमम स्पैनिंग ट्री बनेगा, समझ बच्चे ध्यान से सुन, जब भी एक ग्राफ का मिनिमम स्पैनिंग ट्री बनेगा उस ट्री में कभी साइकिल नहीं होती। ट्री का कॉन्सेप्ट हमने डेटा स्ट्रक्चर में पढ़ा है, ट्री मतलब कभी भी साइकिल कंसिस्ट नहीं करेगा, राइट। तो यदि आप Kruskal's Algorithm से किसी भी ग्राफ का minimum spanning tree find out कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, जितनी भी साइकिल्स में हमें मिल रही हैं हम उनको अवॉइड कर रहे हैं।